बड़ा ऑर्डर है वो है नियुक्ति से रेगुलराइजेशन का ऑर्डर और ये ऑर्डर किया है जो आज एलिमेंट्री एजुकेशन के डायरेक्टर ने। और ये टीजीटीज हैं, वो टीजीटी जो 2008 में नियुक्त हुए थे बैच वाइज भर्ती पर, और साथ में इनके साथ दूसरे पिटिशनर्स जो हैं वो हैं जो टेकन ओवर कॉलेजेस के स्टाफ है, उनको लेकर ये ऑर्डर है। बहुत सारे पिटिशनर्स हैं इसमें। हाल ही में 28 तारीख को Kuldeep Chand versus state of HP में एक ऑर्डर आया था दो दिन पहले, जिसमें ये पूछा था हाई कोर्ट ने कि ऑर्डर को पूरी तरह लागू ना करने पर क्यों ना जो सेक्रेटरी एजुकेशन और डायरेक्टर एजुकेशन है उनको जेल में डाल दिया जाए। तो दो दिन के भीतर ही वो ऑर्डर हो गया। और ये ऑर्डर ये है कि अब जो ये टीजीटीज हैं इनको नियुक्ति की तिथि से 2008 से ही रेगुलर माना जाएगा। जो ऑर्डर है उसके मुताबिक अगर मैं बात करें करूं तो जो TGT arts non medical medical through batch wise basis on contract basis ये जो नियुक्त हुए थे 14/11/2018 को, इनको considered as deemed regular employee in the pay scale of दस तीन सौ चौंतीस आठ सौ प्लस छत्तीस सौ grade pay plus other allowances of consequential benefits from date of when they were initially appointed on contract basis. और जो सारे कंसर्न प्रिंसिपल हेडमास्टर या इंचार्ज हैं उनको डायरेक्शन दी गई है कि इनके consequential benefit regarding monetary benefit जो हैं वो रिलीज कर दिए जाएं, जिस तरह से जो, जो फाइनेंस डिपार्टमेंट की इंस्ट्रक्शन आगे हैं। लेकिन इन सब के साथ एक बात इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि ये ऑर्डर करती बार जो पहले हम कह रहे थे कि नियुक्ति की तिथि से जो सीनियरिटी का मामला है वो अलग है, ये ऑर्डर इस बेस पे हुआ है कि 2008 में ये नियुक्त हुए थे, तब कॉन्ट्रैक्ट का प्रोविजन तो कर दिया था, लेकिन जो रूल्स थे टीजीटी के <clears throat> वो अमेंड नहीं हुए थे, उनमें कॉन्ट्रैक्ट जो है वो शामिल नहीं हुआ था, वो 2009 में शामिल हुआ। तो ये टेक्निकल ग्राउंड पे सरकार ये केस हारी है और एग्जीक्यूशन।
Himachal Pradesh में पुलिस भर्ती का रहा, क्योंकि पुलिस भर्ती को लेकर मंत्रिमंडल ने यह आदेश पारित किया कि निकट भविष्य में महिलाओं को यहाँ पर ठीक महिलाओं को ज़्यादा आरक्षण दिया जाएगा, क्योंकि अभी Himachal Pradesh में पच्चीस फीसदी आरक्षण दिया जाता था, लेकिन पुलिस भर्ती में महिलाओं को तीस फीसदी आरक्षण देने की के प्रस्ताव को मंत्रिमंडल ने अप्रूव किया। Himachal Pradesh में 1226 पुलिस कांस्टेबल की के पद भरे जाने हैं और इन पदों के लिए अब 30 फीसदी महिलाओं को Himachal Pradesh में पुलिस कांस्टेबल की भर्ती में आरक्षण दिया जाएगा। दूसरा बड़ा फैसला मंत्रिमंडल का अनाथ बच्चों को 27 साल तक 4000 रुपये प्रतिमाह पॉकेट मनी देने का था। मंत्रिमंडल ने इस प्रस्ताव को पारित किया कि जितने भी राज्य में, जितने भी Himachal Pradesh में अनाथ बच्चे हैं, उन तमाम बच्चों को पहले सुख आश्रय के माध्यम से ये सुविधा दी जा रही थी, लेकिन अब सरकार ने ये आदेश पारित किया कि जितने भी राज्य में अनाथ बच्चे हैं उन सभी अनाथ बच्चों को चार हजार रुपये प्रति माह सरकार पॉकेट मनी देगी। इसके अलावा।
PTA लेक्चरर्स को राहत मिली है और ये जो राहत है ये मिली है टोटल 670 जो आ, बाद में रेगुलर किए गए थे। और इनमें क्या है, ये पिटिशनर थे हाई कोर्ट में और इसमें जो इनकी कॉन्ट्रैक्ट पे इनकी जो जो सर्विसेज है वो 2015 से अब कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे लाई जाएगी। अब रेगुलराइज इनको किया गया है 2018 से, 2020 से पहले किया गया था, अब इनको 2018 से रेगुलराइज किया गया है सारे कॉन्सिक्वेंशियल बेनिफिट्स के साथ। और इसमें इनको जो एरियर है वो 40% जो है वो प्री रिवाइज स्केल पर इकतीस बारह दो हज़ार तेईस से पहले देना है। बाकी का जो साठ फीसदी है वो अगली दो किश्तों में इकतीस बारह दो हज़ार चौबीस को और इकतीस बारह दो हज़ार पच्चीस को दिया जाना है। टोटल 670 को ये लाभ मिलेगा। बाकी चीज़ों की बात करें तो जो शिक्षक विदेश जाएंगे, 200 शिक्षकों को भेजना है राज्य सरकार ने। इसके लिए जो हायर क्वालिफिकेशन एक क्राइटेरिया है, लेकिन आ, जो क्लास की मेरिट है उस टीचर की, जो आ, बच्चे पास होते हैं वो भी देखी जाएगी। एनरोलमेंट अगर उसने बढ़ाने में योगदान दिया है किसी टीचर ने तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये होगा चयन को लेकर। अगर उन्होंने कोई रिसर्च पेपर पब्लिश किए हैं वो भी एक बात है, कोई किताब लिखी हो वो भी बात है, और जो ट्रेनिंग या वर्कशॉप अटेंड की हो वो भी एक। इस तरह से आठ क्राइटेरिया बनाए जा रहे हैं। उन क्राइटेरियाज के हिसाब से ये तय होगा कि किन शिक्षकों का चयन विदेश भेजने के लिए होता है। 200 टीचर सेलेक्ट होने हैं। समग्र शिक्षा प्रोजेक्ट के तहत भारत सरकार का पैसा है एक्सपोजर विजिट का, उसको इसमें इस्तेमाल किया जाएगा। HRTC स्टाफ की सैलरी की है तो ये भी एक अपडेट और अच्छी खबर है HRTC के स्टाफ के लिए। लगातार दूसरा महीना है HRTC के स्टाफ को सैलरी मिल गई है, बयालीस करोड़ सैलरी और 22 करोड़ पेंशन, टोटल चौसठ करोड़ ये बनता था। HRTC के एमडी ने कहा कि ये दूसरा महीना है जब सैलरी जो है वो टाइम पे दी गई है और पहले 10 या 15 दिनों का इसमें इंतजार लोगों को करना पड़ता था। इसके लिए उन्होंने मुख्यमंत्री, परिवहन मंत्री जो उप मुख्यमंत्री हैं और फाइनेंस सेक्रेटरी और ट्रांसपोर्ट के जो सेक्रेटरी हैं उनका धन्यवाद भी व्यक्त किया है।